Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is dewashishawasthi. Uh, जैसे आपको पता होगा 10 ए एम पर हम एक बहुत important लेक्चर लाते हैं जिसमें हम 10 क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं। तो आज हमारा जो टॉपिक है that is going to be geography. Okay, तो geography से रिलेटेड मैं क्वेश्चंस आपके सामने लेके आया हूँ। ऑफकोर्स इसके साथ मैंने करंट अफेयर्स भी ऐड की हुई है। सो देखते हैं किस किस के क्वेश्चंस बनते हैं। याद रखिएगा अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Whatsapp पे हमको मैसेज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Whatsapp का नंबर दिया हुआ है। प्लस इवन आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपको हमारे कोर्सेज के बारे में डिटेल्स लेनी हो तो। याद रखिएगा एप्लीकेशन का नाम है Current Affairs Updated. लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, जहां पर आप इंडिविजुअल सब्जेक्ट आप वहां पर देख सकते हैं। क्योंकि बहुत लोग का डाउट रहता है क्या सर क्या सर आप सिर्फ क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराते हैं, क्या Complete Course है, क्लासरूम प्रोग्राम है। तो एक बार एप्लीकेशन में जाकर आप हमारे कोर्सेज को ज़रूर विजिट करें, जहां पर आपको हेल्प मिल जाएगी अगर आप किसी भी UPSC अदर state सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज कितने क्वेश्चन आपके सही होते हैं। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। देखिए geography का क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन थोड़ा ध्यान से देखिएगा। मैंने पूछा कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। ओके, और दो स्टेटमेंट आपके सामने है। पहला स्टेटमेंट है ग्रेट ब्रिटेन जो है इट कंप्राइजेज ऑफ इंग्लैंड, उसके अंदर आता है Wales, Scotland and Northern Ireland. Okay, first statement है। सेकंड स्टेटमेंट है England covers, covers less than 60% of total area of United Kingdom. तो इंग्लैंड जो है वो यूनाइटेड किंगडम का लेस देन 60% कवर करता है। तो बड़ा ही अजीब सा क्वेश्चन आप हो सकता है आपको इतना आइडिया नहीं हो, बट आपको ये पता होना चाहिए यूके यूनाइटेड किंगडम और ब्रिटेन में क्या डिफरेंस है। अगर आपको ये पता है तो शायद आप क्वेश्चन में अप्रॉक्सीमेटली आंसर लगा सकते हैं। देखिए पहला स्टेटमेंट तो मैं आपको बता दूं, जो लिखा हुआ है England, Wales, Scotland and Northern Ireland, ये ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन का पार्ट नहीं है, ये जो पार्ट है ये है यूनाइटेड किंगडम का। याद रखिएगा यूनाइटेड किंगडम मतलब होता है England, Wales, Scotland and Northern Ireland. मैं मैप भी आपको दिखा दूंगा। अगर आप ब्रिटेन की बात करें तो ब्रिटेन में आता है इंग्लैंड, वेल्स एंड स्कॉटलैंड। याद रखिएगा ये नॉर्दर्न आयरलैंड नहीं कवर होता है। अगर आप नॉर्दर्न आयरलैंड को ऐड कर रहे हैं तो it becomes what, that is United Kingdom. तो मैंने ये जो डेफिनेशन यहाँ लिख रखी है वो यूके की लिख रखी थी, तो फर्स्ट स्टेटमेंट हो गया रॉन्ग। और सेकंड स्टेटमेंट आप गेस भी कर सकते हैं, यूनाइटेड किंगडम इतना बड़ा है, ठीक है, अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है England covers less than 60%, तो ऑफकोर्स आप कह सकते हैं हाँ 60% से कम हो सकता है। रिमेंबर आप यहाँ गेस कर सकते हैं, मैं एग्जैक्ट भी आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर correct answer that is B two only. England जो 60% याद रखिए लेस है total area of United Kingdom, correct answer B है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैप बना हुआ है, ठीक है, ये है आपका वेल्स, ये आपका इंग्लैंड, ये है आपका स्कॉटलैंड। ओके, इन तीनों को हम कहते हैं ब्रिटेन, याद रखिए ग्रेट ब्रिटेन। अगर आप इसमें नॉर्दर्न आयरलैंड ऐड कर देंगे तो इट बिकम्स यूनाइटेड किंगडम, याद रखिएगा। तो चार को मिला के यूनाइटेड किंगडम बनता है और 60% से लेस है वो तो आपको समझ में ही आ रहा होगा। देख रहे हैं स्कॉटलैंड इतना बड़ा है, वेल्स है, नॉर्दर्न आयरलैंड है, तो ये तो आपको एक एकदम हाइपोथेटिकली मैंने 60% लिख दिया, तो इससे आप गेस कर सकते हो स्टेटमेंट जो था लेस देन 60%, हाँ लेस देन 60% सही है, मोर देन 60% लिखा होता तो गलत हो जाता। ओके, तो correct answer option number B है। ओके, इसकी पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अगेन A very tricky question. Question यहाँ पे मैंने पूछा म्यांमार से रिलेटेड, म्यांमार न्यूज़ में भी है। ओके, सबसे पहले तो आप मुझे म्यांमार की कैपिटल जो है वो कमेंट बॉक्स में बताइए, म्यांमार की कैपिटल क्या है। ओके, अब देखिए क्वेश्चन लिखा है इंडिया और चाइना जो है वो म्यांमार की बॉर्डर को टच करते हैं। रिमेंबर, मैंने पूछा इन दोनों को छोड़ के म्यांमार को कौन सी कंट्री टच करती है, आपको ये बताना है। ऑप्शन है Bangladesh, Thailand and Vietnam. Second है Cambodia, Laos and Malaysia. Third है Thailand, Vietnam and Malaysia and fourth है थाईलैंड, लाओस एंड बांग्लादेश। तो आपको म्यांमार का पहले तो ज्योग्राफिकल लोकेशन बताना होनी चाहिए, तभी आप गेस कर सकते हैं इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा, ठीक है। बट स्टिल कुछ लोग गेस कर सकते हैं, उन्होंने थोड़ा डिटेल में पढ़ा होगा। वियतनाम तो टच नहीं करता है, तो देखिए दो ऑप्शन तो मेरे यहीं पे कट हो गए। अब बी और डी बचा है, करेक्ट आंसर है option number D, Thailand, Laos and Bangladesh. अब आप कहेंगे सर कैसे टच करता है, तो इसके लिए मैंने आपके सामने देख रहे हैं ये मैप बना रखा है, ये आपका म्यांमार है, ठीक है। इंडिया चाइना तो मैंने आपको पहले बता दिया था, ये आपका बांग्लादेश टच हो रहा है, ठीक है। याद रखिए ये आपका लाओस टच हो रहा है, ये आपका थाईलैंड टच हो रहा है, ठीक है। आप देख सकते हैं कंबोडिया भी टच नहीं हो रहा है और वियतनाम भी टच नहीं हो रहा है, याद रखिएगा। तो इसलिए अगर हम बात करें साउथ ईस्ट एशिया का भी मैप आपको आइडिया होना चाहिए, क्वेश्चन इस तरह फ्रेम किए जाते हैं। ओके, तो करेक्ट आंसर यहाँ ऑप्शन नंबर डी था। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्ड में आते हैं। यहाँ कुछ कंट्रीज लिखी हुई हैं, ठीक है, और यहाँ पर कुछ ऑयल फील्ड लिखी हुई हैं, ठीक है। तो कंट्री देख लेते हैं क्या क्या लिखी हुई है। ईरान, इराक, कुवैत और सऊदी अरेबिया, ये कुछ कंट्री लिखी हुई हैं। और यहाँ पर लिखी हुई है ऑयल फील्ड, आपको मैच द फॉलोइंग करना है। मेरा मानना है देखिए match the following easy question इसलिए होता है, अगर आपको थोड़ा बहुत भी आइडिया तो शायद आप मैच कर सकते हैं। यहाँ बरगान है, दमम है, किरकुक, किरकुक है, that is मस्जिद सुलेमान है, तो इसको आपको मैच करना है। हो सकता है आपने ऑयल फील्ड्स नहीं सुनी हो, स्टिल जो सुनी हो उसमें मार्क कर सकते हैं। जैसे सी, कुवैत जो है उसका जो है बरगान, याद रखिए कुवैत में ऑयल फील्ड है बरगान, तो सी का अगर टू वन है, सी का वन है तो देखिए दो ऑप्शन बचते हैं, that is option number B और ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, सऊदी अरेबिया की बात करें, सऊदी अरेबिया में है दैट इज दमम, ठीक है। देखिए फेमस ऑयल फील्ड्स हैं, न्यूज़ में रहती है, इसलिए इसको मैंने क्वेश्चन में कवर कर लिया, याद रखिएगा। सो डी का जो है वो है टू, तो डी का टू देखिए मेरा आंसर ही आ गया, नहीं अभी भी नहीं आया, अभी भी नहीं आया, देखिए अभी भी नहीं आया क्योंकि कुवैत और उससे वन टू तो दोनों में ही मैच था। ओके, मतलब सऊदी अरेबिया का दमम नहीं पता होगा तो मैच हो गया ऑटोमेटिकली। अब ईरान और इराक बचता है, ठीक है। तो देखिए ईरान का जो है दैट इज मस्जिद सुलेमान है, तो ए का फोर हो गया, ठीक है, रिमेंबर। और इराक का जो है दैट इज किरकुक, याद रखिए किरकुक भी बड़ी फेमस है, इराक की ऑयल फील्ड है, याद रखिए करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर डी है। आप कहेंगे सर हमको याद नहीं है क्या इतनी सारी गैस फील्ड ऑयल फील्ड जो है वो हम याद करें। देखिए इनको याद तो नहीं कर सकते, बहुत सारी हैं, आज ही आई हैं, कल कुछ और आ सकती हैं, बट एटलीस्ट जो मैंने यहाँ बताई है उनको आप अपनी मेमोरी में ज़रूर रख लें, हो सकता है आपको एग्जाम में कहीं ये हेल्प कर जाए, रिमेंबर। तो यहाँ था correct answer option number D, ये मैंने यहाँ पर मार्क कर दिया, आप इसको पढ़ भी सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आते हैं, बड़ा important है, फिजिकल Geography से क्वेश्चन है। क्वेश्चन है यहाँ पर लेब्राडोर करंट मैंने बोला है वो कोल्ड करंट है और नॉर्थ अटलांटिक ओशन में फ्लो करती है।
ओशन CRENT में आपने कोल्ड और वार्म करेंट्स तो पढ़ी होंगी, नहीं पढ़ी हैं तो प्लीज़ एक बार एप्लीकेशन में जाओ, हमारे फिजिकल Geography के लेक्चर्स को देखो आप, ओके, देन ओनली आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, जो कि बहुत ईजी क्वेश्चन है। सेकंड स्टेटमेंट है फाकलैंड CRENT है, बड़ी important CRENT है, वार्म CRENT है जो कि चिले कोस्ट में साउथ पैसिफिक ओशन में फ्लो करती है। तो ये बड़ा सोचना पड़ेगा साउथ पैसिफिक ओशन में क्या फाकलैंड CRENT फ्लो करती है, ठीक है। First statement yes, first statement correct है, बहुत easy question, yes it is a cold current, North Atlantic Ocean में फ्लो करती है, बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है। पहली बात तो फाकलैंड CRENT जो है वो कोल्ड CRENT है, पहली बात तो ये, और वो यहाँ फ्लो नहीं करती, याद है साउथ पैसिफिक, आप कह सकते हैं South Atlantic Ocean is the correct answer, remember. तो इसका ये सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो करेक्ट आंसर ओनली वन है, रिमेंबर, ठीक है। यहाँ मैंने मैप बना रखा है, ये इसका हम डिटेल्स भी यहाँ पर लिखी हुई है, याद रखिएगा। तो correct answer only one option correct, A, B option wrong था, ओके। याद रखिए, मैं फिर से बता दूं, हमारे एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आकर एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो। Indian Geography के भी लेक्चर्स अगर आप देखेंगे, फिजिकल Geography के, वर्ल्ड Geography, सबके हमने लेक्चर्स प्रॉपरली बना रखे हैं, विद पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो एक बार आप ये क्लासेस देख लें, 1920 लेक्चर्स हैं, उसके बाद आपको कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, याद रखिएगा। तो एक बार एप्लीकेशन डाउनलोड करके आप Indian Geography भी, ओनली Indian Geography का कोर्स भी देख सकते हैं, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। और यहाँ पर देखो मैंने आयरन और स्टील सेंटर्स लिख दिए हैं। अगेन हो सकता है आपको सेंटर्स नहीं पता हो, कोई बात नहीं। और यहाँ कंट्री है, अगेन अच्छा मैच द फॉलोइंग, ओके। अगर आपको कुछ भी पता है, शायद आप नाम से गेस कर सकें आयरन स्टील सेंटर यहाँ पर हो सकता है, दैट वुड बी गुड। देखिए अगर मैं बात करूं यहाँ पे क्लिवलैंड है, एसएन है, हैमिल्टन है, टुला है, ओके। और यहाँ कुछ कंट्रीज लिखी हुई हैं। तो टुला जो है मैं आपको बता देता हूँ, that is at Russia, okay. तो डी का जो है वो टू है, डी का टू मतलब देखिए मैं दो ऑप्शंस में आ गया, बी और डी, मतलब अटेम्प्ट तो करना ही है मुझे अगर मैं दो ऑप्शंस पे आ गया हूं, ठीक है। अगर मैं हैमिल्टन की बात करूं, that is at Canada, remember, तो सी का जो है that is option number one, okay. तो सी का वन, अच्छा सी का वन तो ऑटोमेटिकली ही मैच्ड है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, हैमिल्टन ऑटोमेटिकली मैच है। अब क्लिवलैंड की बात करें, that is located in USA, remember. So A का थ्री, ए का थ्री, अब शायद आंसर आ गया, that is option number B three four one two. और एस एन जो है that is at Germany, okay. अगर आपको ये आयरन स्टील सेंटर्स नहीं पता है, कोई बात नहीं है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आप जो यहाँ पर मैंने बताया एटलीस्ट उनको याद कर लो, ठीक है। एग्जाम में हो सकता है इस ये आपको हेल्प कर जाए, रिमेंबर, ठीक है। अब ऐसे बहुत से आयरन स्टील सेंटर्स है, बट एटलीस्ट जो important है वो मैंने यहाँ पर फ्रेम किया है। तो correct answer that is option number B, यहाँ पर लिखे भी हुए हैं वापस, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स में आते हैं। कुछ डैम लिखे हुए हैं और यहाँ कुछ state लिखे हुए हैं। हो सकता है डैम्स आपने नहीं पढ़े हो, कोई बात नहीं, स्टिल आपको क्वेश्चन बन सकता है। देखिए कैसे, तुंगभद्रा, भवानी, इदुक्की और नागार्जुन सागर, दो तो बड़े फेमस डैम है, इदुक्की और नागार्जुन सागर डैम, ये शायद सुने होंगे, नहीं सुने स्टिल मैं आंसर निकाल दूंगा। state यहाँ पे लिखे हुए हैं। अब कुछ लोग कहेंगे अरे सर ये तो हमने सुना नहीं है, हम इस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं। मेरा मानना है बिल्कुल मत छोड़िए, क्योंकि क्वेश्चन में देखिए कहीं हिंट दिखी हुई है। इडुक्की डैम बड़ा फेमस डैम है जो कि केरल में लोकेटेड है। देखिए तो सी का अगर मैंने वन से मैच किया, आप क्वेश्चन में देखिए सी वन सिर्फ एक ऑप्शन में, that is option number C. मुझे नहीं पता तुंगभद्रा, भ-, भवानी और नागार्जुन सागर कहाँ है, बट स्टिल मेरा आंसर आ रहा है और मेरे को मार्क्स मिल रहे हैं। तो ये जरूर देखा करिए, कभी कभी ऐसा होता है क्वेश्चन में बोनस रहता है और हम उस बोनस को नहीं पहचान पाते हैं। सो सी का जो है that is option number one. But अगर कोई सी का भी नहीं बता पा रहा है तो आपको इसलिए मैंने बोला Indian Geography के लेक्चर्स देखिए, एप्लीकेशन में जाइए और ऐप को डाउनलोड करें और वहाँ पर लेक्चर्स को ज़रूर आप, अ, देख सकते हैं। ओके, तो सी का 1 तो करेक्ट आंसर ये हो गया। तो मैच कर देते हैं, ए का 4 तुंगभद्रा कर्नाटका, ठीक है, नेक्स्ट भवानी का Tamil Nadu, okay, Nagarjuna Sagar that is Andhra Pradesh, D का 2। ओके, तो correct answer option number C है। रिमेंबर ये यहाँ पर लिखा भी हुआ है, डिटेल्स आपको पीडीएफ मैंने आपको पहले बताया, आपको ये पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी हमारे व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने पे। ओके, तो correct answer it is option number C. Okay, चलिए सी ऑप्शन है एक बार देख लें, ठीक है, मैंने आपको बताया था सी, यस, ए का 4। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, अगेन कुछ नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये अगेन state से मैच करना है। अगेन मैं कहूंगा इस क्वेश्चन को ईजी, क्यों? यहाँ पे लिखा है बोंडला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, नहीं सुनिए कोई बात नहीं। अ, कंगेर घाट वाइल्ड नेशनल पार्क बड़ा फेमस नेशनल पार्क है। Okay, Orang sanctuary very famous, अभी न्यूज में थी ये, ठीक है। और उस कोटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो सकता है ये नहीं सुनी हो। ओके, तो इसको मैच कैसे करूंगा, देखिए ओरंग नेशनल पार्क भी है, आपको पता होगा, और बड़ा फेमस, अभी इसका नाम जो था असम का ये था, इसका नाम जो अभी चेंज कर दिया गया है, राजीव गांधी ओरंग नेशनल पार्क था, राजीव गांधी का नाम हटा दिया गया है। तो सी को मैं मैच कर दूंगा किसके साथ, that is Assam के साथ। तो सी का 2, देखिए सी का 2 तो अभी मैं दो ऑप्शंस में आ गया हूं, ठीक है, that is option number B and option number D. Okay, Kanger Ghat national park very famous, जो भी छत्तीसगढ़ से देख रहे होंगे उनके लिए बहुत ईजी क्वेश्चन होगा, यस। तो बी का 3 लगा दिया है, बी का 3 लगाते ही देखिए मेरा आंसर आ गया, that is option number B. So A का जो था that is 4, Goa, आपका कभी गोवा जाने का मन होगा जरूर इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को जरूर विजिट करें। ओके, और, अ, बी का, डी का जो है that is 1 Orissa, ठीक है, तो उस कोटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो उड़ीसा में है। तो ये हो सकता है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बहुत सारी याद ना हो, बट स्टिल देखिए मैच the following से हम आंसर निकाल सकते हैं। तो correct answer that is option number B. Okay, details यहाँ पे लिखिए, वो आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 8 देखिए बड़ा न्यूज में है, अ, 3 बीघा कॉरिडोर की अगर बात करें तो पूछा गया है 3 बीघा कॉरिडोर जो है वो किसके किसको कनेक्ट करता है, India Pakistan, India China, Bangladesh and Pakistan या बांग्लादेश एंड इंडिया। 3 बीघा कॉरिडोर बड़ा फेमस है, Current Affairs के पर्सपेक्टिव से important क्वेश्चन है। याद रखिएगा वो कंट्री भी इंडिया के साथ बड़े अच्छे रिलेशन चल रहे हैं आजकल। I hope आपने गेस कर लिया होगा। Yes, the correct answer is Bangladesh and India. Remember, तो एक कॉरिडोर है जिससे ऑफकोर्स, uh, कुछ एनक्लेव्स थी इंडिया में, जिससे कि वो एक, uh, याद रखिएगा बांग्लादेश जो वो इंडिया आ सकती थी। उसकी डिटेल्स पूरी यहाँ पे देखिए कॉरिडोर बनी हुई है, ये एक तरीके से एनक्लेव सब देखिए पूरा पढ़ाना पड़ जाएगा मुझे। वैसे तो आप अमेंडमेंट के थ्रू याद रखिएगा जो अभी, अ, अमेंडमेंट हुआ है उसके थ्रू ये एनक्लेव्स का इशू सॉर्ट आउट कर दिया गया, बट ये कॉरिडोर important है, पूछी जा सकती है कॉरिडोर किन दो कंट्रीज के बीच में है, अ, that is India and Bangladesh. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर 9, रेवोल्यूशन, और यहाँ कुछ लिखे हुए रिलेटेड टू, बताना कौन सा not correctly match है, गलत दिया हुआ है। Golden white blue green match कर दिए, ग्रीन का एग्रीकल्चर I hope आपको पता होगा, व्हाइट मिल्क ये भी पता होगा, गोल्डन हॉर्टिकल्चर ये भी पता होगा, रॉन्ग जो है that is blue, आपको पता है ब्लू रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है, yes you are right, that is fisheries, remember. So यहाँ पर लिखा हुआ blue revolution related to fishery sector, बहुत important रेवोल्यूशन है, तो गलत मैच था, तो option number C is the correct answer, remember. तो सी जो था that is correct answer, जो कि रॉन्ग मैच है। ओके, और लास्ट क्वेश्चन जाते आते अभी फोर्थ अक्टूबर निकला, और प्रधानमंत्री मोदी जी ने इनकी जयंती पर इनको विश किया, जिनका नाम था क्या, श्याम, श्याम जी कृष्ण वर्मा। याद रखिएगा इंडिया के बड़े important फ्रीडम स्ट्रगल फाइटर हैं, रिमेंबर इनका कंट्रीब्यूशन बहुत important है। तो अभी फोर्थ अक्टूबर को ही इनकी जयंती थी, प्रधानमंत्री मोदी जी ने विश किया, तो देखिए करंट अफेयर्स के पर्सपेक्टिव से important हो जाता है। आपको मैंने पूछा इनमें से कौन सा इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, मतलब ये सारी एक्टिविटीज उन्होंने की है, एक एक्टिविटीज मैंने इनकरेक्ट लिख रखी है। उन्होंने होम रूल सोसाइटी बनाई लंदन में, okay, he was the founder of Indian House, okay, उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया और उनका एक फेमस जर्नल था, edited the journal the Indian Sociologist, okay. तो कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है, इनकरेक्ट है? तो अगर श्यामाजी कृष्ण वर्मा के बारे में आपने history में पढ़ा होगा, बहुत important, अभी उनकी जयंती निकली, करेक्ट जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो है option number C, he does not participate in civil disobedience movement, but बाकी थ्री तीनों स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल ही सही है। याद है कि मैंने अभी आपको बताया इनका अभी बर्थडे आया था और मोदी जी ने इनको विश किया, तो important हो जाता है करंट अफेयर्स पर्सपेक्टिव से, ओके। डिटेल्स यहाँ पे इनके बारे में लिखी हुई है, आपको पीडीएफ मिल जाएगी और आप, अ, इनको पढ़ सकते हैं, ठीक है। याद रखिएगा मैं आपको बता दूं हमारे Complete Courses भी होते हैं UPSC 2022, 2023, 2024, याद रखिएगा इनके लिए हमने ऑलरेडी अपने, अ, क्लासरूम प्रोग्राम लॉन्च कर दिए हैं। तो अगर आप हमारे क्लासरूम प्रोग्राम को ज्वाइन करना चाहते हैं, एप्लीकेशन को विजिट कर सकते हैं। जो लोग न्यू कमर है, बिल्कुल गाइडेंस जीरो है उनका, वो ज़रूर हमको एक बार कांटेक्ट करें, हम आपकी ज़रूर हेल्प करेंगे कि आप प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं, क्लासरूम प्रोग्राम आपको क्या हेल्प प्रोवाइड कर सकता है, ओके। तो एक बार एप्लीकेशन को ज़रूर विजिट करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, आपको विजिट करेंगे आपको बहुत बेनिफिट्स मिलेंगे, रिमेंबर। और अगर आपको कोई डाउट क्वेरी है, याद रखिएगा मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर आप हमारे कोर्सेज को हमको Whatsapp के थ्रू हमसे एनरोल करते हैं तो याद रखिएगा नवरात्रि के टाइम पर आपको कुछ ऑफर भी मिलेगा। That offer is not been included in our application, but of course वो हम एक सीक्रेट ऑफर रख रहे हैं जो हमारे रेगुलर स्टूडेंट्स हैं जो एंड तक वीडियो को देख रहे हैं उनको बेनिफिट मिलेगी। अगर हम हमसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करते हैं इन Whatsapp या तो कॉल के थ्रू, आपको और ज़्यादा डिस्काउंट मिल सकता है, जो एक्चुअली कॉस्ट मेंशन है उससे बहुत कम पे आपको ये पैकेज मिल सकते हैं। तो उसके लिए ज़रूर आप वीडियो को एंड तक देखिए, कुछ ना कुछ ऑफर ज़रूर रहता है और हमको कांटेक्ट ज़रूर करें। कोई डाउट क्वेरी है इस लेक्चर के रिगार्डिंग कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिए, हम ज़रूर आपके कमेंट के रिप्लाई ज़रूर करेंगे। और अगर फर्स्ट टाइम आए हैं चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन का बटन दबा दें जिसमें आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और वीडियो अगर पसंद आया, क्वेश्चंस अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएँ। Thank you.